दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए हैं Westinghouse ब्रांड की 50 इंच 4K ultra HD TV. दोस्तों इस वीडियो में करेंगे इस टीवी की अनबॉक्सिंग, साथ ही साथ इसका डिटेल्ड रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। क्या अच्छा है क्या बुरा है इस टीवी में, सब आपको बताऊंगा और अंत में आपको यह भी बताऊंगा क्या आपको Westinghouse की ये टीवी लेनी चाहिए या नहीं। दोस्तों आगे बढ़ने के पहले एक इंपॉर्टेंट मैसेज, ये वीडियो और ये चैनल दूसरे चैनल्स जैसे स्पॉन्सर्ड और मोनेटाइज नहीं है। इस वीडियो पे तो आपको एड्स भी देखने को नहीं मिलेगी, सिर्फ फैक्ट्स देखने को मिलेंगे। ये सारे के सारे पॉइंट्स को मैंने कवर किया है। टाइम स्टैम्प्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जरूर जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। और जो पॉइंट आपको इंपॉर्टेंट लगता है उसे आप दोबारा देखिए, क्योंकि अगर आप टीवी लेने का सोच रहे हैं तो आपको सारी डिटेल्स पता होनी जरूरी होती है। इसी साथ दोस्तों मैं हूं मनु, आपका ShoppingBandhu. लगे हाथ शुरू करते हैं। दोस्तों बात कर ले इस टीवी के Specifications के बारे में, तो यहाँ पे आपको आईपीएस पैनल देखने को मिलता है, यानी कि व्यूइंग एंगल्स आपको बहुत बढ़िया देखने मिलने वाले हैं। साथ ही साथ इस टीवी में आपको डायरेक्ट एलईडी बैकलाइटिंग मिलती है, स्टैंडर्ड रिफ्रेश रेट 60 हर्ट्ज का है। साथ ही साथ पैनल की ब्राइटनेस काफी बढ़िया है। इस टीवी में आपको एंड्रॉयड 9 मिल जाता है, तीन HDMI port है जिसमें से एक पोर्ट में आपको एनहांस आर्क का Support मिलता है, दो यूएसबी पोर्ट है। इस टीवी में आपको ब्लूटूथ 5.0 का Support दिया हुआ है, साथ ही साथ डुअल बैंड वाईफाई का Support भी देखने मिल जाता है। कंपनी कहती है इस टीवी पे लगभग 500 निट्स की पीक ब्राइटनेस आपको देखने मिल जाएगी। इस टीवी को हमने ब्राइट लाइट, लो लाइट पे टेस्ट किया है, अलग-अलग टाइप के कंटेंट इस पे प्ले किए हैं। कुछ सैंपल्स अभी आपको दिखा देते हैं जिससे आपको इस टीवी की पिक्चर क्वालिटी का अंदाजा आ जाएगा। दोस्तों ये एक 4K TV है और अभी आपके सामने एक 4K Video मैं प्ले कर रहा हूं जो 60 फ्रेम्स पर सेकंड पे चल रहा है। इस टीवी का जो प्रोसेसर है इस वीडियो को काफी बढ़िया तरीके से हैंडल कर पा रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको काफी ब्राइट पिक्चर देखने को मिल रही है। इस टीवी की ब्राइटनेस काफी बढ़िया है। साथ ही साथ यहाँ पे आईपीएस पैनल होने के कारण आपको व्यूइंग एंगल्स भी अच्छे देखने को मिलने वाले हैं। अब जल्दी से मैं एक डार्क वीडियो प्ले कर लेता हूं जिससे आपको इस टीवी के Colours का अंदाजा हो जाएगा, Colours की रिचनेस का, ब्लैक्स कैसे दिखते हैं ये भी आपको पता चल जाएगा। अब आईपीएस पैनल पे जहां व्यूइंग एंगल्स बढ़िया होते हैं वहां पे Colours का जो कॉन्ट्रास्ट होता है वो थोड़ा सा कम होता है कंपेयर टू वीए पैनल, तो ये बात आपको पकड़ के चलनी है। वैसे अगर आप मुझसे कहेंगे तो मुझे इस टीवी पे Colours भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रहे हैं, जैसे आप खुद भी देख सकते हैं Colours यहाँ पे काफ़ी रिच आपको देखने को मिल जाएंगे। साथ ही साथ अभी एक स्टैंडर्ड डेफिनेशन वीडियो प्ले कर लेते हैं और यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा जो कैमरा है करीबन 10 फीट के डिस्टेंस पे रखा हुआ है और स्टैंडर्ड डेफिनेशन चैनल जो आप देख रहे हैं वो भी आपको डिसेंट देखने को मिलने वाला है। जितना करीब जाएंगे आप टीवी के उतना आपको मज़ा नहीं आएगा, तो आपको एक डिस्टेंस पे बैठ के स्टैंडर्ड डेफिनेशन कंटेंट को एंजॉय करना है। ओवरऑल मैं कहूँगा अगर आपका कमरा 10 से 12 फीट का है, आप 8 से 9 फीट के डिस्टेंस पे कम से कम बैठिए और तब आप स्टैंडर्ड डेफिनेशन कंटेंट को एंजॉय कर पाएंगे। इस टीवी पे आपको Motion Handling भी काफ़ी डिसेंट देखने को मिल जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कहीं पे भी मुझे ब्लूमिंग इफेक्ट देखने को नहीं मिल रहा है, जो अक्सर आपको उन टीवीज में देखने को मिलता है जहाँ पे Motion Handling अच्छी नहीं होती है। तो यहाँ पे आप स्पोर्ट्स, एक्शन मूवीज भी अच्छी तरीके से एंजॉय कर सकेंगे। इस टीवी की पिक्चर क्वालिटी आपको कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बता देना। चलिए अब Audio सुन लेते हैं। 40 वॉट का साउंड आउटपुट आपको इस टीवी से सुनने को मिलने वाला है। डाउन फायरिंग स्पीकर्स हैं। जल्दी से एक सैंपल सुन लेते हैं जिससे आपको अंदाजा आ जाएगा कि इस टीवी में Audio कैसा आता है।
Took a second, but I'm right here, waiting for you with open arms. How about you coming closer? We can do my place. Maybe we can try meeting up at seven. You'll be saying over, so it's guaranteed. I'll be forever thinking more about you and me. I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Nah. Tell me what you want to know. Run your fingers down me slow. 'Cause you're in my head. You are, you are. 'Cause you're in my head. 'Cause you're in my What you think?
दोस्तों हमने म्यूजिक तो सुन लिया इस टीवी पे, चलिए एक इंटरव्यू सुन लेते हैं जिससे आपको इस टीवी पे Voice क्लैरिटी कैसी है इसका अंदाजा आ जाएगा।
Started out as a joke, uh, and we decided to make it real, um, and, and dig a tunnel under LA, and then dig. Then people, other people asked us to dig tunnels, and so we said yes in a few cases. Um, and, and then, and then we have a merchandise section that only has one piece of merchandise at a time. And we started off with a cap, and there was only one thing on it was just boringcompany.com/cap or hat. That's it.
TV के साथ आपको कुछ ऐसा Remote देखने को मिलता है, काफ़ी मिनिमलिस्टिक Remote है। ये आपको फायर स्टिक के साथ जो Remote आता है उसकी याद दिलाने वाला है। तीन डेडिकेटेड बटन्स आपको देखने को मिल जाते हैं, prime video, YouTube, Sony Liv. यहाँ पे आपको वॉल्यूम बटन दिया हुआ है अप एंड डाउन, साथ ही साथ गूगल असिस्टेंट का भी Support है इस टीवी में। Voice कमांड्स आप यूज़ कर सकते हैं। ये बैक का बटन है, ये होम का बटन है, साथ ही साथ ये वाला जो बटन है ये आपको दूसरे इनपुट्स को एक्सेस करने में मदद करेगा। ये ऐप्स का बटन है, ये सेटिंग्स का बटन है, इसे आप म्यूट कर सकते हैं टीवी को, और ये ऑन एंड ऑफ स्विच है। तो ये कुछ बटन्स आपको इस Remote में देखने मिल जाते हैं। दोस्तों अब सवाल उठता है क्या आपको Westinghouse की ये टीवी लेनी चाहिए या नहीं। उसके पहले इस टीवी में मुझे क्या अच्छा लगा है और क्या बुरा लगा है सब डिटेल में मैं आपको समझा देता हूँ। सबसे पहला पॉइंट, पिक्चर क्वालिटी। दोस्तों इस टीवी की पिक्चर क्वालिटी मुझे तो बहुत बढ़िया लगी है, काफ़ी ब्राइट है इसका पैनल। आप अलग-अलग टाइप का कंटेंट ओटीटी पे, टीवी पे आप बहुत बढ़िया तरीके से इस पे एंजॉय कर पाएंगे। हालांकि इस टीवी में आपको डॉल्बी विजन का Support देखने को नहीं मिलता है, वो कुछ लोगों को थोड़ा सा खटक सकता है, लेकिन उसके अलावा मुझे इस टीवी में पिक्चर क्वालिटी तो बहुत बढ़िया लगी, काफ़ी और Support आपको देखने को मिलता है, एच डी आर टेन का Support दिया हुआ है, एच डी आर Content भी इस टीवी में अच्छा चलता है। साथ ही साथ अगर आप स्पोर्ट्स और एक्शन, अ, मूवीज़ ज़्यादा देखते हैं तो यहाँ पे Motion Handling भी आपको इस टीवी में डिसेंट देखने को मिल जाएगी। दूसरा पॉइंट जो सबसे अच्छी चीज़ लगी है मुझे इस टीवी की वो है इसका Audio. 40 वाट का Audio आपको इस टीवी में देखने को मिल जाता है। अगर आपका कमरा 100 स्क्वायर फीट का है, 150 स्क्वायर फीट का है, 200 स्क्वायर फीट का है, 250 स्क्वायर फीट का है, कितना भी बड़ा कमरा है, आपको एक्स्ट्रा साउंड बार या होम थिएटर की ज़रूरत तो नहीं होने वाली है। इस टीवी में जितना Audio है वो सफिशिएंट है बड़े से बड़े कमरे के लिए। तीसरा पॉइंट जो मुझे इस टीवी का काफ़ी अच्छा लगा है वो है इसके लुक्स। आपको बेजललेस डिज़ाइन देखने को मिल जाता है, हालांकि प्लास्टिक बॉडी है लेकिन लुक्स में ये टीवी काफ़ी प्रीमियम लगती है। फ्रंट ही नहीं बल्कि बैक भी मुझे इसका काफ़ी प्रीमियम लगा। अक्सर टीवी का बैक कोई जाके देखता नहीं है, लेकिन अगर आप इसके पोर्ट्स कैसे सेटअप हैं, पीछे का बैक देखें, काफ़ी क्लीन लुक आपको देखने को मिल जाता है। इतनी बड़ी टीवी तो वैसे वॉल माउंट ही होने वाली है, तो पीछे तो कोई देखने नहीं वाला है। अब बात कर लेते हैं क्या अच्छा नहीं लगा है मुझे इस टीवी में। सबसे पहला पॉइंट, एंड्रॉयड 9 आपको इस टीवी में देखने को मिल जाता है। आज की डेट में जहां दूसरे टीवीज आपको एंड्रॉयड 11 दे रहे हैं, इस टीवी में आपको एंड्रॉयड 9 आ रहा है, तो ये एक पॉइंट मुझे इतना अच्छा नहीं लगा है। दूसरा पॉइंट, जो इंटरनल स्टोरेज है, आठ G B, eight G B internal storage, Android TV है, पाँच हज़ार, छः हज़ार ऐप्स आपको मिलते हैं, एट जी बी इंटरनल स्टोरेज बहुत ही कम है। आज की डेट में टीवी बत्तीस जी बी स्टोरेज दे रहे हैं, थर्टी टू जी बी स्टोरेज आपको मिल रहा है, तो एट जी बी तो आपको काफ़ी कम लगने वाला है। बाकी जो दूसरे फीचर्स हैं वो आपको इसमें मिल जाते हैं, लेकिन ये दो जगह पे यहाँ पे कॉस्ट कटिंग की गई है। तीसरा पॉइंट दोस्तों, यहाँ पे आपको Netflix out of the box देखने को नहीं मिलता है। एक स्लिप मिल जाता है जिसे आप यूज करके इसमें नेटफ्लिक्स इंस्टॉल कर सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन वो एक्सपीरियंस जो आपको नेटिव ऐप में देखने को मिलता है वो आपको शायद इसमें देखने को नहीं मिले। तो ये तीन पॉइंट्स मुझे इस टीवी के इतने अच्छे नहीं लगे हैं। लेकिन जब हम Pricing की बात करते हैं तो ये टीवी आपको मिलती है 28,000 रुपीज में, अट्ठाईस हजार रुपए में 50 inch 4K Ultra HD TV with 40 watt audio output और साथ ही साथ इतने बढ़िया लुक्स शायद ही मार्केट में और कोई ब्रांड करंटली दे रहा है। और जब हम 28,000 पे ये सब देख रहे हैं तो जो नेगेटिव पॉइंट्स हैं वो कई लोग थोड़े सा इग्नोर भी कर सकते हैं। क्या ये बेस्ट टीवी है मार्केट में? बिल्कुल नहीं। लेकिन क्या ये वैल्यू फॉर मनी है? बिल्कुल हाँ। दोस्तों अगर आपका बजट कम है, आप एक बड़ी टीवी लेने का सोच रहे हैं जिसमें आपको Audio भी अच्छा मिले, यानी कि आप साउंड बार होम थिएटर नहीं लेना चाहते, उसमें ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना चाहते, तो ये टीवी आपके लिए परफेक्ट टीवी रहेगी। यहाँ पे आपको पिक्चर क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया मिलेगी, साथ ही साथ Audio भी अच्छा मिलेगा और ये टीवी लुक्स में भी काफ़ी अच्छी लगती है। लेकिन अगर आप best of the best TV लेने का सोच रहे हैं, आपका बजट बड़ा है, तो डेफिनेटली आपको इस टीवी को देखना नहीं चाहिए। ये उन लोगों के लिए है टीवी जो बजट में एक अच्छा व्यूइंग एक्सपीरियंस देखना चाहते हैं।
और थोड़े से कॉम्प्रोमाइज उनके लिए ठीक रहेंगे। तो डेफिनेटली मैं इस टीवी को रेकमेंड करूंगा। ये टीवी आपको अमेजॉन पे मिल रही है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक्स मिल जाएंगे, जरूर जाके चेकआउट कर लेना। दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे अंत करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और जो लोग नए हैं वो नीचे लाल Subscribe का बटन दबाकर हमारे साथ जुड़ जाइए। और अगर आपको कोई सवाल सुझाव है इस टीवी को लेकर कमेंट सेक्शन भर दीजिए, कोशिश करूंगा आपके हर एक सवाल का जवाब दूं। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग कंटेंट के साथ। जैसे कि मैं हमेशा कहता हूं, स्टे हेल्दी, स्टे मोटिवेटेड, जय हिंद।